तेरे ख्यालों में।
तो welcome back guys, जैसा आपने अभी वीडियो देख रहे हैं कुछ इस तरीके का वीडियो हम लोग एडिटिंग करने वाले हैं और ये एकदम न्यू Text Animation video है। I hope कि ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आएगा और अच्छा लगेगा। आपसे रिक्वेस्ट करना चाहेंगे कि वीडियो अगर अच्छा लगता है आपको तो वीडियो को ज़रूर इसे लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और दोस्तों में भी शेयर कर देना। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम लोग को यहाँ से Alight Motion एप्लीकेशन को ओपन कर लेने हैं। यहाँ पे प्लस वाला ऑप्शन मिलता है, इसको क्लिक करेंगे। यहाँ से नौ सोलह का रेशियो ले लेंगे, रेजुलेशन में 720, फ्रेम रेट में 30 ले लो, बैकग्राउंड में ब्लैक ले लो और क्रिएट प्रोजेक्ट पे क्लिक कर देने हैं, ठीक है। और गाइस यहाँ से बैकग्राउंड में ब्लैक नहीं, यहाँ से वाइट करना है, तो ये सेटिंग वाला ऑप्शन जो दिख रहा है ना, यहाँ पे क्लिक कर लो। यहाँ से बैकग्राउंड को आप चेंज कर देना, ये लाइट ग्रे जो दिख रहा है ना, लाइट ग्रे कर देना और उसके बाद से आपको स्क्रीन पे टैप कर देना। ये देख लो लाइट ग्रे हो गया, ठीक है। अब आपको फिर से प्लस करेंगे और ये शेप वाला ऑप्शन ले लेंगे, एक तो थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे, यहाँ से फिल कंपोजिशन एरिया सेलेक्ट कर लेंगे, कलर एंड फिल पे जाएंगे, then आपको ये ग्रेडियंट कलर पे जाना है, then आपको ये जो तीन ऑप्शन यहाँ पे आपको देखने को मिल रहे हैं ना, ये बीच वाले ऑप्शन को क्लिक कर लो, ठीक है। अब बीच वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लोगे तो ये देख लो कुछ इस तरीके से गोल टाइप का बन जाएगा इस तरीके से। तो यहाँ पे ये गोल बन गया, तो यहाँ पे इस तरीके से रखेंगे और इसको थोड़ा सा और भी एडजस्टमेंट हम लोग कर सकते हैं बाद में। पहले हम लोग इसका बैकग्राउंड का ये जो कलर आप देख रहे हो ना वाइट वाइट, इसको हम लोग चेंज करेंगे। तो यहाँ पे क्लिक कर लेते हैं और आपने जो मेरा वीडियो में देखा था वो रेड कलर का दिख रहा था, अब मैं आपको ये ग्रीन कलर का दिखा देता हूँ। तो ग्रीन के ग्रीन पे क्लिक करके इसको हम लोग इधर से डार्क कर सकते हैं। अब इस इस वाले बॉक्स पे क्लिक करोगे और इस वाले बॉक्स पे क्लिक कर लेने के बाद ये इस तरीके से ऑप्शन ओपन होता है, यहाँ पे क्लिक करोगे और यहाँ से ऊपर से नीचे कर दोगे, क्लियर है। अब बीच में देखो तो हल्का सा आपको वाइट नज़र आ रहा है, तो इसको बढ़ाने के लिए इसको थोड़ा सा खींच के इधर से और भी खींचोगे तो ये देख लो यहाँ से छोटा बड़ा आप कर सकते हो बहुत ही ईजिली। I think यहाँ तक एकदम क्लियरली आप समझ गए होंगे, ठीक है। अब इतना मैं कर देता हूँ, इतना करने के बाद स्क्रीन पे एक बार टैप कर देता हूँ, ठीक है। अब यहाँ पे एक फ़ोटो को लगाना है, अपना फ़ोटो लगा दो या गर्लफ्रेंड का फ़ोटो लगा दो या किसी का भी फ़ोटो लगा दो, जिसका भी फ़ोटो आप यहाँ पे लगाना चाहते हो। चलो एक फ़ोटो मैं लाता हूँ, उसके लिए प्लस करेंगे, मीडिया पे जाएंगे गाइस और यहाँ से अपना गैलरी से एक फ़ोटो को ले लेंगे गाइस, ठीक है। तो चलो एक फ़ोटो मैं पहले फाइंड आउट कर लेता हूँ कि कौन सा फ़ोटो लगाएंगे। तो चलो ये वाला फ़ोटो मैं लगा देता हूँ यहाँ पे। यहाँ से आपको मूव एंड ट्रांसफॉर्म पे जाना है, थोड़ा सा इस तरीके से थोड़ा सा आपको छोटा करना है, ठीक है। अब ये देखोगे तो यहाँ से ये फ़ोटो एकदम क्लियरली आपको देखने में एकदम अच्छा नहीं लग रहा है, बेकार टाइप का लग रहा है, नीचे में एकदम क्लियर दिख रहा है आपको, ठीक है। तो इसको अच्छा करने के लिए, स्मूथ करने के लिए आपको इस फोटो पे क्लिक करना है, इफेक्ट पे जाना है, यहाँ से ऐड इफेक्ट पे जाना है, यहाँ पे आपको सर्च करने होंगे वाइप, डब्ल्यू I P E, आप वाइप सर्च कर लो, ठीक है। ये ऑलमोस्ट इसी टाइप का वीडियो मैं ऑलरेडी बनाया हूँ, बट आपको थोड़ा सा डिफरेंट तरीका बताऊंगा Text Animation में, ठीक है। तो वो बहुत ही यूनिक है जैसा आपने देखा था।
यहाँ पे ध्यान से देख लो गाइस, सबसे पहले ये जो आप ऐड कर रहे हो, वाइप ऐड कर रहे हो, सबसे पहले आपको इंड इंड वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। इंड वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देने के बाद इधर से आपको कम करके इधर से हम लोग को 60 के करीब रख देना है, ठीक है। ध्यान देख लो यहाँ पे 60% हम लोग रख देते हैं, ठीक है। अब आपको एंगल पे क्लिक करना है, एंगल पे क्लिक करके इधर से 90 डिग्री हम लोग कर देंगे, एकदम 90 डिग्री। ध्यान से देखो एग्जैक्टली 90 डिग्री हम लोग यहाँ से रखेंगे, देख लो यहाँ पे हो गया, ठीक है। अब आपको करना है क्या, फेदर पे क्लिक करना है, फेदर को क्लिक करके इस तरीके से आपको करके बढ़ाना है गाइस, ठीक है। अब ये देख लो आपको बहुत ही क्लियरली देखने को मिल रहा होगा कि जो पहले फ़ोटो दिख रहा था अभी वहाँ पे फ़ोटो दिख नहीं रहा है क्लियरली। यहाँ से देखो एकदम स्मूथ हो गया, ऐसा लग रहा है कि इस कलर के अंदर से ये फ़ोटो को निकाला गया है, ठीक है। ये देख लो क्लियर है। अब इतना काम हो जाने के बाद आपको करना क्या, एक चैनल लोगो यहाँ पे बना लो, तो उसके लिए प्लस करेंगे मीडिया और यहाँ पे दोस्तों टेक्स्ट पे चले जाएंगे और चैनल का आईडी अपना लिख लेंगे। मेरा टेलीग्राम का भी सेम आईडी है और आपका इसका भी सेम आईडी है, इंस्टाग्राम का भी सेम आईडी है। तो भाई लोग फॉलो कर लो यार, बहुत कम लोग फॉलो किए हो, पता नहीं क्यों, तो फॉलो कर लो टेलीग्राम, क्योंकि टेलीग्राम से तो आपका बहुत बेनिफिट होता है। और जो भी वीडियो मैं डालता हूँ वो भी वीडियो वहाँ पे भी वीडियो को देता हूँ, तो ताकि आपको समझ में आए, ठीक है। अब ये अलाइनमेंट वाला ऑप्शन पे एक बार क्लिक कर लेते हैं, टेक्स्ट कलर पे सॉरी टेक्स्ट पे क्लिक करेंगे, इस Font को ले लेंगे, रोबोटो मीडियम नाम है इसका, ये बाय डिफ़ॉल्ट Font है, ये आपको आसानी से मिल जाता है इसी के अंदर। और इसको हम लोग को कम करके बारह कर देना है, टेक्स्ट कलर पे क्लिक करके वाइट कलर को रखेंगे, यहाँ से ओके पे क्लिक करेंगे और आपको मूव एंड ट्रांसफॉर्म पे आना है। इस तरीके से करके टेक्स्ट को यहाँ पे हम लोग रखेंगे और इसके बाद से यहाँ पे बैक करेंगे, ठीक है। अब इसमें एक इफेक्ट लगाएंगे तो इफेक्ट पे जाना है, ऐड इफेक्ट पे जाना है, यहाँ पे टेक्स्ट पे आ जाओगे, टेक्स्ट स्पेसिंग पे आओगे, यहाँ से स्टैंडर्ड सेटिंग क्लिक कर लोगे, ठीक है। अब टेक्स्ट स्पेसिंग पे आने के बाद इस तरीके से करके आपको बढ़ा के इधर से फिफ्टी कर लो ताकि अच्छा लगे देखने में, हो गया। अब इसी टेक्स्ट पे क्लिक करेंगे, बॉर्डर एंड साइड पे जाके थर्ड वाले ऑप्शन पे जाएंगे, इसको जस्ट इनेबल कर देंगे, ठीक है, हो गया। अब यहाँ पे एक पीएनजी लगाना है गाइस, तो चलो पीएनजी लगाते हैं, तो प्लस करते हैं और ये टेक्स्ट पे जाते हैं, यहाँ से पीएनजी हम लोग ले लेते हैं, ठीक है। ये वाला पीएनजी हम लोग ले लेते हैं गाइस। यहाँ से अलाइनमेंट वाला ऑप्शन पे क्लिक कर लेते हैं, टेक्स्ट कलर पे क्लिक करके और इस वाला ऑप्शन पे क्लिक करके इसको ऊपर से नीचे कर देंगे, ठीक है। अब ये कलर हम लोग को देखने को मिल जाता है बहुत ही आसानी से, मतलब जो पीएनजी का कलर है, और इसको हम लोग यहाँ पे एडजस्ट कर देंगे और इसको थोड़ा सा छोटा कर देंगे, ठीक है। इसमें भी हम लोग वो वाला इफेक्ट लगा देंगे, आ, ये ये साइड वाला इफेक्ट, तो इस पर क्लिक करते हैं, साइड बॉर्डर एंड साइड पे जाकर थर्ड वाले जाके इसको इनेबल कर देंगे, ठीक है। अब इन दोनों को गाइस यहाँ से हम लोग को सेलेक्ट करके यहाँ से एक कर लेना है, ग्रुप वन में कर देना है, ठीक है। अब इसको जहाँ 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 चाहो वहाँ पे दोनों को एक साथ घुमा सकते हो, रख सकते हो, छोटा बड़ा कर सकते हो, ठीक है।
अब यहाँ पे साउंड को हम लोग ऐड करते हैं तो प्लस करते हैं, मीडिया पे जाते हैं गाइस और अपना वीडियो से ऑडियो निकालेंगे। तो ये वाला वीडियो है, ये वाला वीडियो मेरा आ गया। अब इसी वीडियो पे क्लिक करेंगे, अब थ्री डॉट पे क्लिक करके यहाँ से एक्सेक्ट ऑडियो कर देना है, वीडियो पे क्लिक करके वीडियो को डिलीट कर देना है, ठीक है। सबसे पहला जो गाना वर्ड है वो तेरी तेरे ख्यालों में, ठीक है, यहाँ तक है तेरे ख्यालों में, चलो यहाँ तक है तेरे ख्यालों में, तो यहाँ तक एक बीट लगा देते हैं बस, और इस वीडियो पे क्लिक करके वीडियो को डिलीट कर लेते हैं, ठीक है। साउंड को क्लिक करके होल्ड रखोगे, नीचे में ला के छोड़ देना है और स्लाइड करके लास्ट तक जाओगे। अब इन तीनों को यहाँ से सिलेक्ट करोगे गाइस और इस वाला ऑप्शन को सिलेक्ट कर देना है, ठीक है। अब ये देख लो इतना देर तक हो गया, पहला वर्ड है तेरे ख्यालों में। तो गाइस यहाँ पे बहुत ही ध्यान से देखना है तभी आप लोग समझोगे। तो यहाँ पे प्लस करते हैं, टेक्स्ट पे जाते हैं, यहाँ पे लिखते हैं तेरे ख्यालों में, ठीक है, तेरे ख्यालों में। ध्यान से देखोगे गाइस तभी आप लोग एकदम क्लियरली समझोगे, मज़ा आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग लिखते हैं तेरे ख्यालों में, ठीक है, ख्यालों में हो गया। ये में जो है, मेम जो है कैप्स में रहेगा, ये कैप्स हो या स्मॉल हो कुछ भी हो, क्योंकि ये वर्ड चेंज करेंगे तो दोनों एक ही होगा। अलाइनमेंट वाला ऑप्शन पे क्लिक कर लो, टेक्स्ट कलर पे क्लिक करके यहाँ से वाइट कलर को चूज़ करना है, रोबोटो रेगुलर पे जाना है गाइस और ये वाला Font को ले लेना है। ये वाला Font में मैंने यूज़ किया था। ओके पे क्लिक करते हैं, मूव एंड ट्रांसफॉर्म पे आते हैं। इस टेक्स्ट को अच्छा से हम लोग को यहाँ पे एडजस्टमेंट करना है कुछ इस तरीके से। यहाँ से बैक करने हैं, फिर आपको इफेक्ट पे जाने हैं, ऐड इफेक्ट पे जाने हैं, टेक्स्ट वाला ऑप्शन पे जाके टेक्स्ट स्पेसिंग पे जाओगे, स्टैंडर्ड सेटिंग करोगे और यहाँ से इस तरीके से करके टेक्स्ट को थोड़ा बढ़ा के थर्टीन के करीब हम लोग रख देते हैं, थर्टीन परसेंट, ठीक है। अब इस टेक्स्ट पे क्लिक करेंगे, इफेक्ट पे जाएंगे, ऐड इफेक्ट पे जाएंगे, कलर एंड लाइट पे जाएंगे और यहाँ से लॉन्ग शेडो पे जाएंगे, यहाँ से स्टैंडर्ड सेटिंग को क्लिक करेंगे, ठीक है। लॉन्ग शेडो को लेने के बाद गाइस इसको थोड़ा सा हम लोग छोटा कुछ इस तरीके से कर देना है, ठीक है। ये देख लो कुछ इस तरीके से, क्लियर है। अब देखो काफ़ी अच्छा लग रहा है। पहला टेक्स्ट कहाँ तक है वहाँ तक हम लोग इसको स्पीड की मदद से बढ़ा लेंगे। अब इस पर हम लोग इफेक्ट लगाएंगे, टेक्स्ट पे जाएंगे, इफेक्ट पे जाएंगे, ऐड इफेक्ट पे जाएंगे, यहाँ पे जाएंगे टेक्स्ट वाला ऑप्शन पे गाइस, ठीक है। यहाँ से टेक्स्ट ट्रांसफॉर्म को क्लिक करेंगे, स्टैंडर्ड सेटिंग को क्लिक कर लेना है। अब आपको करना क्या है, टेक्स्ट ट्रांसफॉर्म को ऑन करना है, ध्यान से देखना है। सबसे पहले रेंज वाला पे यहाँ पे आगे प्लस कर दो शुरू में, इसके बाद से लास्ट में चले जाओ, लास्ट से थोड़ा पहले यहाँ पे एक प्लस लगा दो, इसको हम लोग को हंड्रेड परसेंट कर देना होंगे, ठीक है, हंड्रेड परसेंट कर दो। अब नीचे आओगे गाइस, ध्यान से देखना है यहाँ पे बहुत ही, ट्रांसफॉर्म पे क्लिक कर लो, यहाँ पे कंपोनेंट को सिलेक्ट कर दो, ठीक है, कंपोनेंट को सिलेक्ट कर दिए हो। अब आपको यहाँ पे ध्यान देना है, ठीक है। यहाँ पे ऑफसेट पे क्लिक करना है, वाई पे, वाई पे क्लिक करने के बाद इसको इस तरीके से करके बढ़ाना है, इतना देर तक बढ़ाना है, मतलब माइनस में सेवेंटी फाइव कर देना है, ठीक है। एंगल को छेड़छाड़ नहीं करना है, स्केल पे आके स्केल को थोड़ा सा आपको इंक्रीज करना है इधर से, तो स्केल को हम लोग थर्टी फाइव रखते हैं, ठीक है, ज़ीरो पॉइंट थ्री फाइव। स्ट्रेंथ को आपको क्लिक करना है, थोड़ा सा इसको भी आपको बढ़ाना है, तो इसको भी हम लोग ज़ीरो पॉइंट थ्री ज़ीरो रखेंगे गाइस, यहाँ से देख लो हो गया। अब नीचे आना है, अल्फ़ा पे क्लिक कर लो। अल्फ़ा पे क्लिक करने के बाद इसको इधर से पूरा का पूरा माइनस में वन परसेंट माइनस में वन कर दो। अब ये इसको छोड़ देना है और इसमें आ जाना है इरेजिंग वाला में, इसको फुल कर दो। इसके बाद इसको माइनस में कर दो, इसको ओवरलैप पे क्लिक करना है, इसको इस तरीके से करके बढ़ा के 300 क्रॉस कर देना है गाइस, ठीक है, 300 क्रॉस कर दो। अब ये देखोगे तो कुछ इस तरीके से आ रहा है, अपना एकदम एग्जैक्ट वो नहीं दिख रहा है जो हम लोग को चाहिए। तो उसके लिए मैं आपको बता रहा हूँ कि क्या करना है, ये स्मूथ वाला ऑप्शन पे क्लिक कर दो। तो अब ये देखो जो टेक्स्ट जैसा आपने देखा था स्टार्टिंग में बिल्कुल वैसे हो गया, बट इसमें कलर जो है यहाँ पे बीच बीच में कलर चेंज हो रहा था वो नहीं हो रहा है। तो उसके लिए आपको करना क्या है, नीचे आओगे यहाँ पे एक कलर का ऑप्शन मिल जाता है गाइस, देखो आराम से ध्यान से देखोगे तब समझोगे। देखोगे यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है ये वाला में, ठीक है, ये वाला में, ठीक है, यहाँ पे देख लो ओवरहेड जो कलर फिलर है इसको यहाँ पे ऑन करना है। यहाँ से आपको कलर को चेंज करना है, जो भी आपको कलर चाहिए वो कलर यहाँ पे आपको चेंज कर लेना है। ये इसको डार्क कर देना है इधर से, ठीक है। अब ये देखोगे तो बीच में वही कलर आपको देखने को मिल जा रहा है। देखो कितना कमाल का इफेक्ट यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है। अच्छा, आपको बैकग्राउंड के हिसाब से आपको अपना टेक्स्ट का कलर रखना है। तो मान लीजिए कि इसको मैं हम एक बार ब्लैक करके देखते हैं तो ब्लैक में ज़्यादा अच्छा लग रहा है, तो गाइस इसको हम ब्लैक में रखेंगे, ठीक है। ये देख लो कितना कमाल का लग रहा है, बहुत ज़बरदस्त। देखो अब आपको करना है कि इसी टेक्स्ट पे आपको क्लिक कर लेने होंगे। क्लिक करने के बाद इफेक्ट पे जाना है, ऐड इफेक्ट पे जाना है और यहाँ पे एक और इफेक्ट लगाना है, फेड इन फेड आउट, ठीक है। तो फेड इन फेड आउट यहाँ पे सर्च कर लो, यहाँ पे ऐड कर दो, यहाँ पे स्टैंडर्ड सेटिंग क्लिक कर दो, क्लियर है। अब ये टेक्स्ट जो है पूरा का पूरा बन के कम्प्लीटली बन के रेडी हो गया। देख लो कितना यूनिक लग रहा है। अब इसी पे क्लिक कर लोगे और दो भी आपको वर्ड लिखना है, नेक्स्ट वर्ड यहाँ पे क्लिक करके यहाँ पे आपको पेस्ट करना है और जो भी नेक्स्ट वर्ड है आपको सिंपल से यहाँ पे कॉपी पेस्ट कर देना है और एडिट टेक्स्ट पे जाके एडिट कर देना है। तो I hope कि ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया होगा, अच्छा लगा होगा, बहुत ही अच्छा से सीख गए होंगे। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और दोस्तों में भी शेयर करना। धन्यवाद दोस्तों, thank you, thanks for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care, bye bye, love you all. इस वीडियो को सेव करने के लिए शेयर वाला ऑप्शन पर जाओगे, वीडियो सेलेक्ट रहेगा, यहाँ से एक्सपोर्ट कर दोगे, वीडियो आपका गैलरी में सेव हो जाएगा गाइस।